बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, welcome to ST Designs. आज की वीडियो में हम Princess Sofia का ये कॉस्ट्यूम बनाएंगे और आप देख सकते हैं बहुत ही ज़बरदस्त ये ड्रेस तैयार हुआ है। मैं इसकी फ़ाइनल लुक पहले दिखा रही हूँ ताकि आप लोगों को अंदाज़ा हो जाए कि किस तरह से हमने इस ड्रेस को तैयार करना है। और इसे बनाना ज़्यादा मुश्किल नहीं है, लेकिन टाइम टेकिंग है। इसके नीचे मैंने Hoop skirt यूज़ किया है, जिसका tutorial मैं ऑलरेडी अपलोड कर चुकी हूँ, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वो भी आप देख लीजिएगा। तो चलिए इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। इस ड्रेस को बनाने के लिए मैंने दो कलर में ये फैब्रिक इस्तेमाल किया है और ये दोनों कतान सिल्क है। ये ऑफ वाइट कलर है और इसकी लंबाई ढाई गज़ है, 2.5 यार्ड्स, और जो चौड़ाई है वो वही ज़्यादा चौड़ाई वाला कपड़ा है, 58 इंच इसकी चौड़ाई होती है। और इसके साथ जो पर्पल कलर है, ये बहुत ही प्यारा सा पर्पल कलर है, मूव कलर है, जो कि जो ओरिजिनल सोफिया का ड्रेस है ना, बिल्कुल ज़बरदस्त सा मुझे वो कलर मिल गया था, तो मैंने फ़ौरन से इसको परचेज़ कर लिया था। बहुत ही प्यारा कलर है ये, बहुत अच्छी शाइन है इसमें, जैसे कतान सिल्क में होती है। और ये पूरा एक सूट का कपड़ा है, ये तकरीबन सवा तीन मीटर का जो सूट होता है ना, ये पूरे सूट का कपड़ा है। और चौड़ाई भी इसकी 58 इंच, जो ज़्यादा चौड़ाई वाला कपड़ा होता है, बड़े अर्ज़ वाला, ये वो कपड़ा है। सबसे पहले हम ऑफ वाइट स्कर्ट बनाएंगे। इसके लिए मैंने ये देखें कपड़े को 40 इंच पर फोल्ड किया है, तो ये ऑन फोल्ड यहाँ पर 40 इंच कपड़ा है। अब हम इस कोने से उठाकर कपड़े को इधर ले आएंगे तो एक तिकोन बन जाएगी इस तरह से। ये cutting हम करते हैं हाफ सर्कल स्कर्ट के लिए। यहाँ पर हमने हाफ सर्कल से थोड़ा बड़ा फ्लेयर रखना है, तो हम वेस्ट को पांच हिस्सों में डिवाइड करेंगे। यहाँ पर कपड़ा हमारे पास चार लेयर्स में पड़ा हुआ है, हम एक हिस्से की cutting अलहदा से करेंगे, वो मैं भी आपको दिखाऊंगी। वेस्ट हमने 22 इंच ली है, फुल फिटिंग में है क्योंकि हमने पीछे ज़िप लगानी है, तो फिटिंग में ही हम वेस्ट लेंगे। उसको पाँच पर डिवाइड करें तो तकरीबन साढ़े चार इंच आता है। तो यहाँ इंची टेप रख के देखेंगे साढ़े चार इंच कहाँ पर आ रहा है, तो वहाँ पर निशान लगा लेंगे। और ये निशान कॉर्नर से चेक करेंगे कि कहाँ पर आ रहा है, और ये कॉर्नर से आ रहा है सिक्स इंच पर, तो हम यहाँ कॉर्नर से सिक्स इंच पर निशान लगाएंगे। ये वेस्ट का निशान है, इस निशान से आगे स्कर्ट की लंबाई के लिए मार्क करेंगे। हमारे पास तैयार लंबाई नॉर्मल स्कर्ट की तीस इंच होती है, मैं यहाँ पर बत्तीस इंच ले रही हूँ क्योंकि हमें Hoop skirt पहनना होता है तो उससे ज़रा कपड़ा जो है ना घेरा बढ़ जाता है, तो हमें नॉर्मल लेंथ से दो इंच बढ़ा कर लेना है। और यहाँ पर मैं चौंतीस इंच ले रही हूँ क्योंकि दो इंच हमें फोल्डिंग के लिए भी चाहिए। तो मैंने यानी कि तैयार लंबाई से जो आप नॉर्मल तैयार लंबाई रखते हैं उसे चार इंच बढ़ा कर लेंगे। तो चार इंच बढ़ाकर मैंने मार्क किया, फोर्टी इंच बन रहा था तो मैंने कॉर्नर से पूरी गोलाई में फोर्टी इंच पर मार्क किया है और यहाँ से cutting कर लेंगे, इस तीसरी लाइन पर भी और वेस्ट की लाइन पर भी।
तो ये देखिए, ये हमारा हाफ सर्कल कटेगा। अब हमने एक पीस और काटना है क्योंकि हमने वेस्ट को पाँच हिस्सों में डिवाइड किया है। हमें स्कर्ट हाफ सर्कल से थोड़ा बड़ा चाहिए। तो देखिए, इस कपड़े को हम इसी तरह से फोल्डिंग में ही उठाकर इसके ऊपर रखेंगे, सिंगल पीस कपड़े के ऊपर, और एक हिस्सा कपड़े का काट लेंगे। तो जो नीचे हमने कपड़ा रखा है ये सिंगल लेयर में था। ये देखिए, इसको हम इस हाफ सर्कल स्कर्ट से ज्वाइन कर लेंगे। तो ये हमारे निचले वाले स्कर्ट की घे-, का घेरा हो जाएगा और अब वेस्ट भी हमारी पूरी हो गई है। हमने वेस्ट को पाँच हिस्सों में डिवाइड किया था। अब सिंपली हम ये वाला जॉइंट लगाएंगे और साइड्स को मिलाकर साइड की सिलाई लगाएंगे और दामन से दो बार फोल्ड करके सिलाई लगा लेंगे। अब हमने पर्पल जो स्कर्ट है उसकी cutting करनी है। यहाँ पर मैंने पर्पल फैब्रिक को भी फोल्ड किया है, देख सकते हैं आप, और मैंने उतना फोल्ड किया है कि हमारा जो ऑफ वाइट स्कर्ट है वो पूरा उस कपड़े पर ईजिली आ जाए। ये अब हाफ सर्कल से थोड़ा बड़ा है, इसलिए आप देख सकते हैं मैंने कॉर्नर से थोड़ा हटा कर रखा है। फोल्डिंग वाली साइड से बराबर मिलाया है और वहाँ से जितना भी अरेंज होके आ रहा था, सेट होके आ रहा था, तो वहाँ तक रख लिया। और अब हम ईजिली पर्पल स्कर्ट की cutting कर लेंगे। पर्पल कपड़े को मैंने फोल्ड रखा है वहाँ तक जहाँ तक ये स्कर्ट पूरा आ रहा है। तो देखिए हमारे पर्पल स्कर्ट की cutting हो गई है। अब यहाँ पर हमने वो पेटल्स बनानी है और हमें छः पेटल्स चाहिए। तो हमने कपड़े को देखें इस तरह से फोल्ड किया है, तो कपड़ा हमारे पास सिक्स लेयर्स में आ गया है। दामन से यहाँ चौड़ाई नापें तो ये तकरीबन ट्वेंटी सिक्स इंच है और इसके सेंटर में यानी तेरह इंच पर निशान लगाया मैंने। यहाँ से हमने पंद्रह इंच पर निशान लगाना है, यानी जो हमारा कट आएगा वो यहाँ से पंद्रह इंच पर आएगा, दामन से पंद्रह इंच पर। पेटल जो है वो निचले हिस्से से तकरीबन आठ इंच सीधी रहेगी, तो सेंटर से मैंने दोनों तरफ चार चार इंच पे मार्क कर दिया है। अब इस निशान को पहले सीधा और फिर गुलाई में लाते हुए इस निशान से मिला लेंगे इस तरह, और इस शेप में cutting कर लेंगे। ये सिलाई मार्जिन है। अब हम जब स्कर्ट को ओपन करेंगे तो ये सिक्स पेटल्स इस तरह से आएंगे। अब हमने पेटल की दामन की फिनिशिंग करनी है, तो यहाँ पर हम पाइपिंग करेंगे। मैंने यहाँ डोरी वाली पाइपिंग तैयार की है, ये तिरछी पट्टी से तैयार की है मैंने प्लम कलर में, और आप देख लीजिए ये इस तरह से होती है। तो ये डोरी है जिसकी ये उल्टी साइड है, ये सीधी साइड हम ऊपर रखेंगे स्कर्ट के इस तरह से, और डोरी के बिल्कुल किनारे किनारे सिलाई लगाएंगे। ये मैं आपको मशीन पर लगाना दिखाऊंगी। तो ये देखिए, ये एक साइड से हम स्टार्ट करेंगे। कपड़े पर आधे इंच का मार्जिन है। जो पाइपिंग में जो डोरी वाला हिस्सा है वो हमने, अ, कपड़े की तरफ रखा है, जैसे नॉर्मल शर्ट में लगाते हैं, लेकिन ये पाइपिंग जो है ये तिरछी पट्टी से बनाई गई है। तो तिरछी पट्टियाँ लेकर ही आप डोरी वाली पाइपिंग बनाएं। लगाने का तरीका सेम है।
और ये देखिए जब इस किनारे पर पहुंचेंगे, ये जो पॉइंटेड हिस्सा है, तो यहाँ पर आपने बिल्कुल इजीली यहाँ तक सिलाई लेकर आनी है। मशीन की नीडल को कपड़े में रख दबाएं और पूरा कपड़े को घुमा लें इस तरह से और डोरी के किनारे ही सिलाई कंटिन्यू कर लें। और इसी तरह से तमाम पेटल्स के किनारे हम पाइपिंग लगा लेंगे। तो ये देखिए मैंने तमाम पेटल्स के किनारे पाइपिंग लगा ली है इस तरह से। और ये जो हिस्सा था यहाँ पर अब हमने इस पाइपिंग पे कट लगाना है, तो डीप कट लगाएंगे इस तरह से। कपड़े पर भी बिल्कुल सिलाई तक कट लगा लेंगे। और अब हमने इस पाइपिंग को उल्टी तरफ पलट लेना है इस तरह। ये देखिए सामने हमारी बिल्कुल बारीक सी पाइपिंग आ जाएगी और यहाँ पर हम सिलाई लगाएंगे। और ये आप कॉर्नर देख लीजिए, बिल्कुल नीट इसकी फिनिशिंग आएगी। तो यहाँ पर मैंने देखिए मैंने सिलाई नहीं लगाई मशीन से, मैंने नीडल थ्रेड से जिस तरह तुरपाई करते हैं उस तरह से इसको अटैच किया है ताकि सीधी साइड पर कोई सिलाई नज़र ना आए। तो ये देखिए नीटनेस इससे ज़्यादा लगेगी। अब हमने यहाँ पर जो पैटर्न है, मोटिफ है सोफिया के ड्रेस का, वो हमने यहाँ बनाना है। इसके लिए मैंने एक राउंड प्लेट ली है और कोई पेपर काट लें, बुकरम की ज़रूरत नहीं है। तो हमने इस पेपर की इस तरह गोलाई में cutting कर ली है। इसको इस तरह दो बार फोल्ड करेंगे ताकि हमारा सेंटर निकल आए। और ये चारों लाइंस भी इंपॉर्टेंट है। ये देखिए अब ये जो लाइंस बन गई हैं फोल्डिंग करने से, इस पर हम इस तरह शेप बना लेंगे। तो पहले इस तरह चार पेटल्स बनाएंगे और दो पेटल्स के बीच में इस तरह से लाइन बना लेंगे। तो जो भी परफेक्ट बने, एक पेटल और एक जो ट्रायंगल सी शेप है ये चूज़ कर लेंगे। जिस तरह से परफेक्ट शेप लगे उस तरह से फाइनल करके फिर हम cutting कर लेंगे। तो मैंने ये दो पैटर्न चूज़ किए हैं। इसी पैटर्न पर हमने ऑफ वाइट कलर में ये पेटल्स कट किए हैं। ये मैंने 48 पेटल्स कट किए हैं और इसी तरह से इस शेप की भी 48 पीसेस कट किए हैं। 48 इसलिए हमने कट किए हैं कि हम हर दो पीस को मिलाएंगे और सिलाई लगा लेंगे। ये देखिए दो पीसेस को मिलाएंगे और पूरी गुलाई में सिलाई लगा लेंगे। इसी तरह से इसके भी दोनों पीसेस को मिलाएंगे और पूरी सिलाई लगा लेंगे हर तरफ। तो ये देखिए मैंने इस तरह से ये सिलाई लगा ली है।
कोई ओपनिंग नहीं छोड़नी हमने, यहाँ सेंटर से इस तरह पकड़ेंगे, कट लगाएंगे और इस कट से हम सीधी साइड को बाहर पलट लेंगे। इस तरह से पलटने के बाद नीडल की जो बैक साइड होती है उससे ये कॉर्नर बनाएंगे और अच्छे से प्रेस कर लेंगे। ये देखिए मैंने तमाम पेटल्स और जो दूसरी मोटिव था इसको भी हमने इस तरह से कट लगाकर मैंने इनको सीधा कर लिया और उसके बाद अच्छे से प्रेस कर लिया है। अब हम स्कर्ट पे जो पेटल है उसको लेंगे और प्लेट रख कर ही मैंने सर्कल बना लिया है। पूरा सर्कल नहीं बनाया, जहाँ पे पेटल की पोजीशन थी वहाँ पर मैंने मार्क कर लिया और जो पैटर्न है अपना उसके मुताबिक हम इन पीसेस को रखेंगे। ये मुझे काफ़ी स्पेस में लग रहा था इसलिए मैंने इनको क्लोज़ कर लिया इस तरह से। और ये आपने इसी तरह से जो बड़ी प्लेट होती है उसी के साइज़ में cutting करके बनाना है, क्योंकि सिलाई करने के बाद इसका साइज़ इतना रह जाएगा जो कि परफेक्ट है। अब हम ग्लू से तमाम पेटल्स को अपनी जगह पर फिक्स करेंगे और उसके बाद हर तरफ सिलाई लगाकर अटैच कर लेंगे। तो देखिए मैंने पहले तमाम पेटल्स को एक एक करके ग्लू से स्टिक किया ताकि अपनी जगह पर फिक्स हो जाए और उसके बाद हमने हर पेटल के किनारे किनारे सिलाई लगा ली थी। तो इससे ये तमाम अटैच हो गए। अब हम साइड्स मिलाकर साइड की सिलाई लगा लेंगे। जो ऑफ वाइट स्कर्ट है इसमें हमने एक पट्टी अटैच करनी है, तो दामन से तकरीबन ढाई इंच पर मैंने निशान लगाया है। और जो हमने पर्पल स्कर्ट कट किया था उसके नीचे से मैंने ये तीन इंच लंबाई की पट्टी काटी और ये देखिए इस तरह फोल्ड करके यहाँ पर सिलाई लगाएंगे, फिर दूसरी तरफ फोल्ड करके सिलाई लगा लेंगे। तो देखिए इस तरह से हमने ये पट्टी अटैच कर ली है। तो ये पट्टी भी अरेब में कट हुई क्योंकि हमने जो सर्कल स्कर्ट काटा था उसके नीचे से ही मैंने ये तीन इंच की पट्टी काटी थी। इस स्कर्ट पे मैंने साइड की सिलाई लगा ली है और ये देखिए ये इस तरह से इसके ऊपर आएगा। अब यहाँ पर मैं आपको एक बात बताती चलूँ कि जो सोफिया के ड्रेस का पैटर्न है उसमें ये पेटल्स इस तरह से तीन पेटल्स फ्रंट पे आ रही हैं, एक पूरी पेटल सेंटर फ्रंट पे आएगी। ये देखिए इस तरह से। तो सेंटर फ्रंट में आप देख सकते हैं कि पूरी पेटल है, यहाँ पर कट नहीं आएगा। वो इस तरह से होगा कि जो साइड की सिलाई हमने अपने स्कर्ट्स में लगाई है वो साइड पर आएगी, ना कि सेंटर बैक पर। मैंने यहाँ पर जो हमारी सिलाई साइड की की है वो मैंने सेंटर बैक पे कर दी और ताकि ज़िप भी अटैच करने में आसानी हो, लेकिन उससे सेंटर फ्रंट पर कट आएगा। तो इस केस में अगर आप साइड की सिलाई साइड पर रखेंगे तो सेंटर बैक पे आपको कट लगाना पड़ेगा ज़िप से अटैच करने के लिए, बाकी और कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है।
और ये वाला Hoop skirt है जिसका tutorial का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वो आप देख लीजिएगा। और रिंग की जो गुलाई है वो मैंने यहाँ पर कम कर दी थी क्योंकि सोफिया के जो ड्रेस की शेप है वो इस तरह से है। और ऊपर से भी जो मैंने बेल्ट अटैच की थी उसको मैंने रिमूव करके डायरेक्ट ही जो इलास्टिक की केसिंग है वो बना ली है। तो अब ये शेप देख सकते हैं, सोफिया की जो स्कर्ट की शेप है वो इस तरह की है। ये देखिए मैं इस तरह वैसे आपको डाल के दिखा रही हूँ, तो इस तरह से बहुत अच्छी सी शेप आएगी। तो जिस तरह की भी आप शेप चाहें उसके मुताबिक रिंग की जो गोलाई है उसको आप एडजस्ट कर सकते हैं। स्कर्ट हमारा तैयार हो गया। अब हम बॉडीज़ तैयार करेंगे। मैंने दो पीसेस लिए हैं, दोनों की लंबाई 11 इंच और चौड़ाई फ्रंट के पार्ट की 16 इंच है और बैक के पार्ट की 17 इंच है। अब हम बैक के पार्ट को फोल्ड करेंगे इस तरह, इसके ऊपर फ्रंट का पार्ट फोल्ड करके रखेंगे और जो एक्स्ट्रा कपड़ा है वो सेंटर बैक में रखेंगे इस तरह से, और मार्किंग सारी फ्रंट के पीस से स्टार्ट होगी। शोल्डर के लिए हम पौने छः इंच पर निशान लगाएंगे। आर्म होल के लिए साढ़े छः इंच पर निशान लगाएंगे। चेस्ट के लिए मैं यहाँ साढ़े छः इंच पर निशान लगाऊंगी और वेस्ट के लिए साढ़े पाँच इंच पर निशान लगाएंगे। तो ये फिटिंग वाली मेजरमेंट्स हैं क्योंकि हमने ज़िप अटैच करनी है। मैंने ज़्यादा लूजिंग नहीं दी। एक इंच पर cutting का निशान लगाएंगे और cutting के निशान से हम ये आर्म होल की गोलाई देंगे इस तरह से। नेक की चौड़ाई के लिए चार इंच पर निशान लगाएंगे और गहराई के लिए तकरीबन पौने तीन इंच पर निशान लगाएंगे और इस तरह बोट नेक की शेप देंगे, ऐसे गुलाई में मिलाएंगे। बैक नेक की गहराई के लिए ढाई इंच पर निशान लगाएंगे और गुलाई से मिला देंगे। आप cutting करेंगे पहले बैक के पार्ट की, back neck, back arm hole, side की cutting करेंगे, बैक का पार्ट अलहदा कर लेंगे, फ्रंट आर्म होल की थोड़ी सी कट, गहरी cutting कर लेंगे और फ्रंट नेक लाइन की cutting करेंगे। सेंटर बैक से भी स्प्लिट कर लेंगे। इस तरह से हमारी बेसिक बॉडीज़ की cutting हो गई है। अभी हम फ्रंट का पार्ट लेंगे और इस पर जो सोफिया के ड्रेस का पैटर्न है वो तैयार करेंगे। यहाँ साइड पर मैंने चार इंच पर निशान लगाया है, नीचे से चार इंच पर इस तरफ भी, और बॉडीज़ को इस तरह फोल्ड करके सेंटर मार्क कर लेंगे। चाहे प्रेस करके निशान बना लें या नेल से भी इस तरह निशान बन जाएगा।
ये देखिए, अब जो हमने साइड पर मार्क किया है वो पहले थोड़ा सीधा आएगा, तो यहाँ तक मैं चार इंच पर ही निशान लगा रही हूँ। इस लाइन को यहाँ तक सीधा रखेंगे और फिर हल्की सी गुलाई मिलाते हुए सेंटर से घुमाकर इस तरह ओवल बनाएंगे। इस तरह, ये देखिए। और इसी तरह सेंटर से इस साइड पर भी उतना ही गोल रखेंगे और ऊपर की लाइन से मिला देंगे, तो बहुत आसानी से बन जाता है। अब यहाँ सेंटर से मैं दो इंच पर निशान लगा रही हूँ और इस तरफ भी, और यहाँ पर एक स्ट्रेट लाइन लगा लेंगे। इसी तरह सेंटर से दूसरी साइड पर भी दो इंच पर मार्क करेंगे। और इन पॉइंट्स को मिलाकर एक सीधी लाइन ड्रॉ कर लेंगे। तो इस सीधी लाइन को मैंने हल्का सा कर्व कर दिया है, बिल्कुल हल्का सा सेंटर से कर्व किया है इस तरह। यहाँ से भी इसको हल्का सा कर्व कर दिया है इस तरह से। अब मैंने यहाँ पर डोरी तैयार की है, बारीक डोरी। डोरी बनाने के लिए मैंने वीडियो अपलोड की हुई है, लिंक डिस्क्रिप्शन में, वो आप देख लीजिएगा। इन तमाम लाइंस के ऊपर हम इस तरह से डोरी रखेंगे और डोरी के ऊपर सिलाई लगाएंगे। तो देखिए, सिलाई लगाने के बाद हमारा पैटर्न इस तरह से नज़र आ रहा है। अब हमने बॉडीज़ के पैटर्न पर लाइनिंग की cutting करनी है। ये देखिए, मैंने लाइनिंग की cutting कर ली है। लाइनिंग को सीधी साइड पर रखेंगे और नेक के किनारे सिलाई लगाकर नेक की फिनिशिंग कर लेंगे। इसी तरह से बैक पर, नेक पर और सेंटर बैक पर सिलाई लगा लेंगे। तो ये देखिए, मैंने सिलाई लगा ली है। अब छोटे छोटे से कट लगाएंगे और फ्रंट पर देखिए, इसको जब हम ओपन करेंगे, मार्जिन को हमने लाइनिंग की तरफ पलटना है। ये देखिए, इस तरह इसको ओपन करना है और लाइनिंग के ऊपर सिलाई लगाएंगे बिल्कुल किनारे पर। इससे सिलाई जो है वो गले से नज़र नहीं आएगी। ये देखिए, मैंने सिलाई लगा ली और उसके बाद पलट कर सीधा कर लेंगे और अच्छे से प्रेस कर लेंगे। अब हम फ्रंट और बैक बॉडीज़ को आपस में मिलाएंगे और शोल्डर की सिलाई लगानी है। तो यहाँ शोल्डर की सिलाई लगाने के लिए हम मेन फैब्रिक को मेन से मिलाएंगे इस तरह और लाइनिंग को लाइनिंग से मिलाकर यहाँ सिलाई लगा लेंगे। इस तरह से मार्जिन शोल्डर से नज़र नहीं आएगा क्योंकि हमारा नेक जो है वो डीप है, ज़रा चौड़ाई में ज़्यादा है, तो शोल्डर से जो मार्जिन नज़र आएगा वो फिर अच्छा नहीं लगेगा। तो ये देखिए, मैंने सिलाई लगा ली है। अब हमने तमाम साइड्स पर देखिए मैंने यहाँ पर सिलाई लगा ली है। इससे दोनों जो कपड़े हैं, लाइनिंग और मेन फैब्रिक, वो इकट्ठा हो गया, एक पीस बन गया है तो अब सिलाइयाँ लगाने में आसानी होगी। अब हमने Sleeves तैयार करनी है। उसके लिए मैंने सेवन इंच लंबाई के दो पीस लिए हैं और ऑन फोल्ड इनकी चौड़ाई टेन इंच है, ऑन फोल्ड। ये फोल्डिंग वाली साइड है। इस साइड पर जो साइड की सिलाई आएगी वो हमने तीन इंच लेनी है, तो मैं यहाँ पर तकरीबन साढ़े तीन इंच पर मार्क कर लिया है और यहाँ से हमने आर्म होल की गोलाई इस तरह देनी है, क्योंकि आर्म होल की जो गोलाई है वो हमारी रेगुलर आर्म होल जितनी नहीं है, ये ज़्यादा है क्योंकि हमने चुनटें बनानी है, तो इसलिए जितना भी कपड़ा है वो हमने इस तरह गोलाई में शेप दे ली है। साइड से भी थोड़ी तिरछी cutting कर लेंगे इस तरह, सेंटर पे नॉच लगा लेंगे, ऊपर के हिस्से पे भी और नीचे भी। इस तरह से हमारी दोनों Sleeves की cutting हो गई है। अब हमने ऊपर के हिस्से पे भी चुनटें बनानी है और नीचे भी चुनटें बनानी है। तो यहाँ पर मैंने निचले हिस्से पर नीडल थ्रेड से इस तरह रनिंग स्टिच किया है, इससे चुनटें बनाने में आसानी होती है, ये देखिए। और साथ ही मैंने दो प्लम कलर में पट्टियाँ कट की हैं, चौड़ाई इनकी नौ इंच है और लंबाई तकरीबन डेढ़ डेढ़ इंच है। तो यहाँ पर हम इसको कपड़े को इस तरह रखेंगे और नीचे सिलाई लगा लेंगे। सिलाई लगाने के बाद थोड़ा सा मार्जिन रखेंगे, बाकी एक्स्ट्रा मार्जिन कट कर लेंगे। जितनी पाइपिंग चाहिए उतना ही बस मार्जिन रखेंगे। अभी जो हमने पट्टी अटैच की है इसमें से भी एक्स्ट्रा कपड़ा हम काट लेंगे। अब इस पट्टी को सीधी तरफ दो बार फोल्ड करेंगे और सिलाई लगा लेंगे। तो देखिए इस तरह से हमारी प्यारी सी पाइपिंग तैयार हो जाएगी। Sleeves रेडी हैं। अब हम बॉडी के साथ अटैच करेंगे। तो यहाँ पर देखिए मैंने सिलाई लगाई हुई है आर्म होल पर, तो इस तरह से हमें Sleeves अटैच करने में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो यहाँ पर देखिए मैं एक बार फिर से इस तरह फोल्डिंग कर रही हूँ बॉडीज़ की। ये cutting हम शुरू में भी कर सकते हैं। ये जो साइड है यहाँ पर हमने इस तरह हल्की सी स्लोप देनी है। तो frock की cutting में ये स्पेशली कर लिया करें, इससे बड़ी अच्छी शेप आती है ड्रेस की। तो बस हल्की सी हमने इस तरह से शेप दे ली है। अब हम Sleeves अटैच करेंगे। तो सिंपली स्लीव के सेंटर को शोल्डर से मिलाएंगे, शोल्डर के करीब हम चुनटें देंगे और बाकी आर्म होल को मिलाते हुए सिलाई लगा लेंगे। तो ये देखिए मैंने Sleeves अटैच कर ली हैं, बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लग रही हैं ये। चुनटें हमने ज़्यादातर सारी सेंटर में रखी हैं। अब हम फ्रंट और बैक को आपस में मिलाएंगे और साइड की सिलाई लगा लेंगे। साइड की सिलाई लगा ली है मैंने। अब हमने दामन पर पाइपिंग लगानी है। तो जो पाइपिंग हमने स्कर्ट के घेरे में लगाई थी वही पाइपिंग मैंने ली है और यहाँ पर अटैच करेंगे। डोरी वाला हिस्सा बॉडीज़ की तरफ रखेंगे और सिलाई लगा लेंगे किनारे पर।
ये देखिए मैंने सिलाई लगा ली है। अब इस पाइपिंग को उल्टी तरफ पलट लेंगे और इसी तरह मैं नीडल थ्रेड से ही इसको सिलाई कर लूँगी। ये साइड पर छोटा सा कट भी लगाएंगे हम और जो एजिस है उसको इस तरह फोल्ड करके फिर हमने पलटना है तो नाइस फिनिशिंग हो जाएगी। तो ये देखिए पाइपिंग अटैच हो गई है, बहुत ही प्यारी सी बॉडीज़ लग रही है ये। अब हमने बॉडीज़ को स्कर्ट से अटैच करना है। स्कर्ट हम ऑलरेडी तैयार कर चुके हैं। तो ये देखिए अगर आपने सेंटर बैक पर कट लगाया है, यानी जो साइड की सिलाई थी उसको साइड पर ही रखें और सेंटर पर बैक की जो पैटर्न होगी उस पर कट लगाकर इस कट की फिनिशिंग करनी है और उसके बाद पूरी गुलाई में सिलाई लगा लेंगे। तो ये देखिए ये कट की फिनिशिंग हो गई और पूरी गुलाई में सिलाई लग जाएगी। अब हमने इस तरह से स्कर्ट को रखना है सीधी साइड, इसके ऊपर बॉडीज रखेंगे सीधी, आधे इंच का मार्जिन दबाते हुए और टॉप स्टिच कर लेंगे। तो ये बॉडीज इस तरह से अटैच होगी, बहुत ही आसानी से अटैच हो जाएगी। और ये बैक का पार्ट है, यहाँ पर हमने ज़िप अटैच करनी है। सिंपली ज़िप को नीचे रखेंगे और टॉप स्टिच कर लेंगे। मैंने जैसा कि आपको पहले बताया था कि मैंने जो साइड की सिलाई थी वो सेंटर बैक पे रखी है, इसलिए वो जो कट है वो सेंटर में आ रहा है, ठीक है। तो आपने वो सिलाई साइड पर रखनी है और सेंटर बैक की जो पैटर्न होगी उसमें कट लगाना है बॉडी से अटैच करते हुए। जिप भी अटैच हो गई है। अब हमने बीड्स अटैच करने हैं। तो इसके लिए देखिए मैंने ये मोटे जो मोती हैं, मोटे मोतियों की लड़ी ली है, दो लड़ियाँ ली हैं और इसको हम ये बड़ी वाली लड़ी है इसको हम यहाँ सेंटर फ्रंट से अटैच करेंगे और सेंटर बैक से। इसी तरह दूसरी तरफ दूसरी लड़ी अटैच करेंगे, सेंटर फ्रंट से सेंटर बैक तक अटैच करेंगे। सिर्फ स्टार्ट पे और एंड पर ही मैंने अटैच किया है नीडल थ्रेड से, बाकी वैसे ही लटक रही है, ठीक है। और बारीक जो बीड्स हैं वो मैंने इस तरह नेक की गोलाई में लगाएंगे। इसके अलावा ये देखिए जितनी भी पाइपिंग है जो हमने बॉडीज़ पे बनाई है या हमने यहाँ दामन पर लगाई है, उसमें इस तरह आधे पौने इंच के फासले पर ये मोती हम इस तरह से सुई धागे से अटैच कर लेंगे। इस तरह से बीड्स लगाने के बाद हमारा ड्रेस तैयार हो गया है और इसकी फाइनल लुक आप पहले ही देख चुके हैं। बहुत ही ज़बरदस्त ये लग रहा है और वीडियो से ज़्यादा ये लाइव ज़्यादा अच्छा लग रहा था। तो I hope कि आपको ये ड्रेस डिज़ाइन तो पता ही है, अच्छा लगा होगा, इसकी मेकिंग पसंद आई होगी और होपफुली अच्छे से समझ में आई होगी। मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आपको ये ड्रेस कैसा लगा। वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक कर लीजिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं अगली वीडियो में किसी अच्छे से नए ड्रेस डिज़ाइन के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।